नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे एक और नए वीडियो में। आज के वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ CET समान पात्रता परीक्षा के बारे में संपूर्ण जानकारी, जो कि एक लंबे समय से चर्चा का विषय बनी हुई थी। उसको लेकर कार्मिक विभाग ने एक नोटिफिकेशन जारी किया है। इस वीडियो में हम उसी पर चर्चा करेंगे, यह कब लागू होगा, क्या जो वर्तमान में प्रक्रियाधीन भर्तियाँ हैं उन पर भी ये लागू होगा, उन सब के बारे में मैं आपको संपूर्ण जानकारी देने वाला हूँ। तो आप वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहिए और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें ताकि हमारे आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। इस चैनल पर आपको भर्ती प्रतियोगी परीक्षाओं के बारे में संपूर्ण जानकारी सबसे पहले दी जाती है। इसके अलावा यहाँ पर आपको अपनी भर्ती परीक्षाओं से संबंधित कंटेंट भी उपलब्ध कराया जाता है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। तो आइए शुरू करते हैं हम हमारा आज का वीडियो। तो ये राजस्थान सरकार के कार्मिक विभाग ने एक आदेश जारी किया है 23 जून 2021 को CET समान पात्रता परीक्षा के बारे में, जो कि एक लंबे समय से चर्चा का विषय बनी हुई थी, उसके बारे में उन्होंने कुछ आदेश जारी किए हैं, उसी का नोटिफिकेशन है ये। तो मैं आपको इसके बारे में एक विस्तृत जानकारी देने वाला हूँ। तो सबसे पहले इसकी जो मोटी मोटी हेडलाइंस है उसके बारे में आपको बता देता हूँ कि इसमें यह कहा गया है कि जो भी अभ्यर्थी है वो विभिन्न पदों की भर्तियों के लिए बार बार आवेदन करते हैं, बार बार परीक्षा में सम्मिलित होते हैं, बार बार शुल्क देते हैं, बार बार वो समय का उनका नुकसान होता है, श्रम करते हैं, जेब खर्च भी करते हैं। उन सबसे बचाने के लिए अधीनस्थ बोर्ड एक समान पात्रता परीक्षा आयोजित करेगा। उसी का इन्होंने इसमें नोटिफिकेशन में कुछ जो निर्देश दिए हैं महत्वपूर्ण, उसी के बारे में मैं आपको इसमें बताने वाला हूँ। तो पता सबसे पहले जो पहला बिंदु है, इसमें उन्होंने कहा है कि अधीनस्थ एवं मंत्रालय सेवाओं के गैर तकनीकी पदों संलग्न सूची एक व द्वितीय की भर्ती प्रक्रिया में पात्र सम्मिलित होने के लिए समान पात्रता परीक्षा में भाग लेना अनिवार्य होगा। सबसे पहले कि अगर आप किसी भी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं में भाग लेना चाहते हैं तो उससे पहले आपको CET में शामिल होना अनिवार्य होगा। अगर आप इसमें भाग नहीं लेते हैं तो आप भर्ती प्रक्रियाओं में भाग नहीं ले पाएंगे। ये इन्होंने इसमें कहा है। किसी भी अभ्यर्थी को अन्य अन्यथा पात्र होने पर इस परीक्षा में अर्जित अंकों के आधार पर किसी भी पद पर हुई भर्ती हेतु आयोजन की जाने वाली प्रतियोगी परीक्षा में भाग लेने हेतु पात्र माना जाएगा। यानी कि जब आप इसमें भाग ले लेंगे, आपका इसका सर्टिफिकेट जो बनेगा वो जारी कर दिया जाएगा, उसके बाद ही आप किसी भी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं में भाग ले सकते हैं। उससे पहले आप किसी भी प्रकार की भर्ती परीक्षा में भाग लेने के लिए योग्य नहीं माने जाएंगे अगर आप समान पात्रता परीक्षा में भाग नहीं लेते हैं। तो ये तो प्रथम बात थी कि आपको इसमें भाग लेना ज़रूरी होगा, कंपलसरी होगा कि आप CET का पेपर अवश्य दें। तो ये उन्होंने प्रथम बिंदु में कहा है। अगला जो सेकंड बिंदु है, इसमें उन्होंने कहा है कि स्नातक एवं उच्च माध्यमिक शैक्षणिक योग्यता के आधार पर अनुसूची प्रथम एवं द्वितीय में उल्लेखित पदों के लिए पृथक पृथक समान परीक्षा, पात्रता परीक्षा आयोजित की जाएगी। यानी कि जो हमारे यहाँ दो प्रकार की भर्ती परीक्षाएँ होती है, एक में ग्रेजुएशन लेवल की योग्यता मानी जाती, मांगी जाती है और दूसरी में सेकेंडरी लेवल की। तो दोनों ही प्रकार के लिए अलग अलग CET आयोजित की जाएगी। यानी कि जो ग्रेजुएशन लेवल की भर्तियाँ होती है उनके लिए अलग से CET आयोजित होगा और जो सेकेंडरी लेवल की परीक्षाएँ होती है उनके लिए अलग से CET आयोजित होगा। यानी इसकी दो अनुसूचियाँ बनाई जाएगी, ग्रेजुएशन लेवल की भर्तियों को अलग किया जाएगा और सेकेंडरी लेवल की भर्तियों को अलग किया जाएगा। ये इन्होंने निर्देश नंबर दो में कहा है। अगला जो निर्देश तीन है, इसमें उन्होंने कहा है कि समान पात्रता परीक्षा का आयोजन राजस्थानी कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा किया जाएगा। बोर्ड द्वारा इस परीक्षा का आयोजन सामान्यतः वर्ष में एक बार किया जाएगा। यानी कि इस परीक्षा का जो आयोजन है वो राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड करेगा और ये संभवतः हर वर्ष इस परीक्षा का आयोजन वर्ष में एक बार अवश्य किया जाएगा। तो ये इन्होंने बिंदु नंबर तीन में कहा है। अगला जो चार नंबर का बिंदु है, इसमें उन्होंने कहा है कि समान पात्रता परीक्षा एक चरणीय बहुविकल्पिक प्रश्न पत्र पर आधारित परीक्षा होगी। यानी कि इसका सिर्फ एक पेपर होगा और जिसमें ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन आएंगे। तो ये एक निर्देश है कि ये बहुविकल्पीय प्रश्न पर आधारित परीक्षा होगी। जो अगला पॉइंट है, पॉइंट नंबर पाँच, इन्होंने इसमें कहा है कि समान पात्रता परीक्षा के नियमित आयोजन के मद्देनज़र राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड में एक विशेष प्रकोष्ठ का गठन किया जाएगा। यानी कि एक विशेष बोर्ड सिर्फ इसी के लिए बनाएगा, समान पात्रता परीक्षा के लिए एक बोर्ड का गठन किया जाएगा, जिसका प्रभारी राजस्थान प्रशासनिक सेवा का विशिष्ट अधिकारी होगा। कोई भी राजस्थान प्रशासनिक सेवा का जो अधिकारी भी होगा वो इसका प्रभारी बनाएगा और सीधा कर्मचारी चयन बोर्ड को इसकी रिपोर्ट करेगा। इस प्रकोष्ठ का द्वारा केवल समान पात्रता परीक्षा के आयोजन का ही कार्य किया जाए। यानी कि जो ये बोर्ड बनेगा वो सिर्फ CET के बारे में बात करेगा, वो cet को कैसे आयोजित करना है, कैसा पेपर सेटअप होगा, किस समय इसका आयोजन होगा, वो सारा काम सिर्फ इसका होगा। इसके अलावा उसका कोई दूसरा काम नहीं होगा। और इसके जो तीन अनुभाग हैं, परीक्षा, अनुसंधान एवं प्रश्न सामग्री या समन्वय स्थापित, जो बोर्ड और इस प्रकोष्ठ के मध्य समन्वय स्थापित होगा, वो कार्य सारा इस प्रकोष्ठ का होगा। तो ये इन्होंने कहा है। अगला जो बिंदु है जो छः नंबर का है, इसमें उन्होंने कहा कि कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा CET आयोजन करने के पश्चात सभी विद्यार्थियों के अंकों को सार्वजनिक किया जाएगा। यानी कि आप जब CET का पेपर दे लेंगे तो आपके उसमें कितने नंबर आ रहे हैं, कितनी परसेंटेज वो बन रही है, वो सभी स्टूडेंट की सार्वजनिक की जाएगी, सबको बताया जाएगा। उसके बाद इस परीक्षा हेतु कोई भी न्यूनतम उत्तीर्णांक नहीं होंगे। यानी कि आपका कोई भी निर्धारित नहीं होगा कि आप इतने नंबर आने पर ही पास होंगे या इससे कम आए तो आप फेल हो जाएंगे, ऐसा कोई भी सिस्टम इसमें नहीं होगा। न्यूनतम उत्तीर्णांक जैसा कि अपने राजस्थान की अन्य भर्ती परीक्षा में होता है कि आपको पैंतीस परसेंट लाना अनिवार्य है या छत्तीस परसेंट, जो भी वो अपने अपनी हिसाब से निर्धारित करते हैं, वो ऐसा इसमें कोई भी प्रावधान नहीं किया गया है। यानी कि न्यूनतम उत्तीर्णांक की व्यवस्था इसमें नहीं होगी, बल्कि किसी भी विशेष की भर्ती के समय इस परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर अभ्यर्थियों से आवेदन आमंत्रित किए जाएंगे। इसका मतलब ये हुआ कि मान लो किसी भी पद के लिए फॉर्म मांगे जाते हैं, मान लो कि आगामी समय में ग्राम सेवक की वीडियो की जो वैकेंसी आएगी उसके लिए ये फॉर्म मांगेंगे, तो उसमें ये कहेंगे कि जिस भी विद्यार्थी के सी सी ई टी में मिनिमम पचास परसेंट नंबर हैं या साठ परसेंट नंबर हैं, जो भी ये निर्धारित करेंगे, अगर इतने नंबर हैं वो ही इसके लिए अप्लाई कर सकता है, इससे कम वाला इसमें अप्लाई नहीं कर पाएगा। ऐसा कुछ प्रावधान ये इसमें करने वाले हैं। तो इसमें न्यूनतम उत्तीर्णांक नहीं होगा, आप अच्छा स्कोर करेंगे और आने वाली भर्ती में उनकी मांग क्या रहती है, वो क्या योग्यता निर्धारित करते हैं, उसके आधार पर ही आप उसमें फॉर्म अप्लाई करने के लिए योग्य हैं या नहीं हैं, ये उसी टाइम पता चलेगा। ये नहीं है कि आपने CET दिया और आप सभी प्रकार की भर्ती प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए योग्य हो गए, ऐसा इसमें कुछ भी प्रावधान नहीं है। तो ये पॉइंट भी आपका क्लियर हुआ। इस चलते हैं अगला, अगले बिंदु में इसमें कहा है कि समान पात्रता परीक्षा में अर्जित अंकों की वैधता तीन वर्ष की होगी। यानी एक बार आप जो पेपर दे लेंगे उसमें आपके कितने नंबर बन रहे हैं या कितनी परसेंटेज बन रही है, उनकी जो वैलिडिटी होगी वो तीन वर्ष की होगी। तीन वर्ष के बाद वो वापस अवैध हो जाएंगे, यानी वो उनको आप काम में नहीं ले सकते, किसी भी भर्ती परीक्षा परीक्षा में बैठने के लिए उनका आप उपयोग नहीं कर सकते। और कोई भी अभ्यर्थी परीक्षा में एक बार अर्जित अंकों के आधार पर अन्यथा पात्र होने से तीन वर्ष तक संबंधित पदों के लिए आवेदन पात्र माना जाएगा। यानी कुल मिलाकर के तीन साल के लिए आप उनका प्रयोग सभी प्रकार की भर्ती परीक्षाओं में कर सकते हैं, ऐसा उन्होंने कहा है। अगला बिंदु है आठ, उसमें उन्होंने कहा है कि एक इस परीक्षा में बैठने हेतु अवसरों की कोई भी सीमा नहीं है। यानी कि आप कितनी भी बार CET परीक्षा में बैठ सकते हैं, कितनी भी बार आप इसका पेपर दे सकते हैं, इसकी कोई सीमा नहीं होगी। आयु संबंधी एवं अन्य पात्रता के आधार पर कोई भी अभ्यर्थी अपने रैंकिंग अंक में सुधार कितनी भी बार समान पात्रता परीक्षा में भाग ले सकता है। यानी कि आप कितनी भी बार इस परीक्षा में बैठ सकते हैं, आपकी जो रैंकिंग है, आपके अंक हैं, आप उनको सुधार सकते हैं, कम कर सकते हैं, ज़्यादा कर सकते हैं, वो आपकी जो पढ़ाई है आपकी उसके ऊपर निर्भर करेगा कि आप इनको सुधारते हैं या और नीचा गिराते हैं। लेकिन आपको सरकार एक चांस देगी कि आप इसमें और सुधार कर सकते हैं और जिस अवसर में अधिक अंक अर्जित करेंगे उससे पात्र हेतु जाना जाएगा, हेतु गिना जाएगा। यानी कि जिस वर्ष आपने CET दिया और जिस अगर आपके मान लो लगातार दो बार आपने पेपर दिया CET का, एक में आपके पचास अंक बने, एक में आपके साठ अंक बने, तीसरे वर्ष एक भर्ती आती है तो उसमें आप अप्लाई करते हैं तो उसमें आपके जो साठ नंबर वाला पेपर है उसको गिना जाएगा, नहीं कि पचास वाले को। कहने का मतलब यह है कि जिस पेपर में आपके ज़्यादा अंक होंगे उसको पात्रता हेतु गिना जाएगा, ये इन्होंने कहा है। अब अगला जो निर्देश है वो आपको बताता हूँ मैं। निर्देश नंबर नौ है, इसमें उन्होंने कहा है कि समान पात्रता परीक्षा के लिए आयु एवं अन्य मापदंडों के संबंध में राज्य में प्रचलित आरक्षण प्रावधान लागू होंगे। यानी कि जो हमारे आरक्षण संबंधी प्रावधान है राजस्थान में वो इसमें भी लागू होंगे, उनकी व्यवस्था CET में भी होगी, उन्हीं के आधार पर इस परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। ये कुछ महत्वपूर्ण बात थी। अगला जो पॉइंट उन्होंने दस नंबर कहा है, इसमें उन्होंने कहा है कि समान परीक्षा पात्रता केवल एक पात्रता परीक्षा होगी तथा इस परीक्षा में अर्जित अंकों को किसी भी पद के अंतिम चयन के लिए नहीं गिना जाएगा। अर्थात केवल इस परीक्षा में शामिल होने अथवा उच्च अंक प्राप्त करने से किसी भी विद्यार्थी को किसी भी पद पर चयन के संबंध में कोई अधिकार नहीं मिलेगा। कहने का मतलब ये है कि अगर आपके CET में अच्छे अंक आते हैं या मान लो बढ़िया आपका इसमें प्रदर्शन रहता है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप जो भर्ती आएगी जिसके लिए आपने फॉर्म अप्लाई किया है उसमें आपको इसका कुछ फ़ायदा मिलेगा या इसके आधार पर आपको वहाँ चयनित किया जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। यह सिर्फ एक पात्रता परीक्षा होगी जिसके आधार पर आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको नौकरी में चयन लेना है तो आपको उस विभाग का पेपर अच्छे अंक से पास करना ज़रूरी होगा। जैसा कि रीट में है, रीट में रीट का पेपर होता है, उसके बाद इसके नब्बे परसेंट अंक आपको फाइनल चयन के लिए जोड़ लिए जाते हैं। ऐसा इस CET में कोई भी प्रावधान नहीं है, यानी कि यह आपको अंतिम चयन में किसी भी प्रकार की सहायता नहीं करेगी। सिर्फ और सिर्फ इस परीक्षा को पास करके आप किसी भी विभाग की भर्ती परीक्षा में बैठने के लिए जो है योग्य माने जाओगे, ऐसा इन्होंने कहा है इसमें। दूसरा है जो ग्यारहवां पॉइंट है, इसमें इन्होंने कहा कि राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा बारीक पंजीयन की ऐसी व्यवस्था विकसित की जाएगी जिससे न केवल समान पात्रता परीक्षा बल्कि परीक्षा के आधार पर किसी भी पद के लिए अभ्यर्थी को बार बार आवेदन नहीं करना पड़ेगा। यानी कि कुल मिला के इस पॉइंट में ये ये कहना चाहते हैं कि हम ऐसी व्यवस्था बनाएँगे कि इसके लिए आपको बार बार आवेदन नहीं करना पड़ेगा, बार बार परीक्षा शुल्क नहीं देना पड़ेगा। आपको एक आईडी और एक पासवर्ड दे दिया जाएगा, उसी के आधार पर आप इसमें अगली बार अप्लाई कर सकते हैं। आपको जो बार बार आवेदन करते हैं बार बार, वो सारी झंझट से आपको मुक्त करने की बात इन्होंने कही है, जिसके बारे में कर्मचारी चयन बोर्ड अभी और नियम बनाएगा। तो कुल मिलाकर अभी फ़िलहाल ये लागू होने की प्रक्रिया में नहीं है, इसके अभी और काम करना इस पर बाकी है। जो अगला पॉइंट है, पॉइंट नंबर बारह, इसमें इन्होंने कहा कि संलग्न सूचियों में वर्णित पदों की भर्ती में समान पात्रता परीक्षा का प्रावधान संबंधित सेवा नियमों करने एवं इसके नियम बनाने का कार्य कार्मिक विभाग द्वारा किया जाएगा, जिसके पश्चात ही समान पात्रता परीक्षा आयोजित होगी। यानी कि अभी इसके बारे में और भी चर्चा बाकी है और नियम कानून बनेंगे, कैसे इसका आयोजन होगा, किस हिसाब से इसका पैटर्न होगा, किस कब कब इसको आयोजन किया जाए, इसके बारे में कार्य विभाग अभी और कार्य करेगा और नियम कानून बनाएगा, उसके बाद ही CET का आयोजन किया जाएगा, ऐसा इन्होंने कहा है। और जो पॉइंट नंबर तेरह है, ये बहुत महत्वपूर्ण है। जो भी विद्यार्थी, जो भी छात्र ये समझ रहे थे कि क्या पटवारी में भी CET लागू होगा या नहीं होगा, जो संशय था वो इन्होंने इसमें क्लियर किया है। इसमें उन्होंने कहा है कि समान पात्रता परीक्षा संबंधी प्रावधान पहले से विज्ञप्ति पदों की भर्तियों पर लागू नहीं होंगे। पहले से प्रक्रियाधीन विज्ञप्ति सभी भर्तियों पूर्व निर्धारित प्रक्रिया कार्य अनुसार जारी रहेगी। यानी कि जितनी भी भर्ती प्रक्रियाएँ वर्तमान में चल रही है, जैसे कि पटवारी है, वनपाल है, या जिनके फॉर्म अप्लाई किए जा चुके हैं, जिनकी विज्ञप्ति जारी हो चुकी है, उन पर इसके प्रावधान लागू नहीं होंगे। यानी कि उन वो भर्ती प्रक्रिया पूर्व निर्धारित प्रक्रिया के तहत ही पूरी होगी। लेकिन आगामी भविष्य में जो भी भर्तियाँ होगी वो सब इसके प्रावधान के आधार पर होगी। वर्तमान में जो भर्तियाँ चल रही है उन पर ही इसके प्रावधान लागू नहीं होंगे। यानी कि जो सबसे बड़ा संशय था कि क्या पटवारी में CET लागू होगा, तो इस पटवारी पर इस बार CET लागू नहीं होगा। ये बहुत महत्वपूर्ण बात इन्होंने क्लियर कर दी है, क्योंकि पटवारी के पहले से ही फॉर्म भरे जा चुके हैं, पहले से ही भर्ती प्रक्रियाधीन है, तो CET के प्रावधान इस पर लागू नहीं होंगे। तो ये जो संशय था वो यहाँ पर इन्होंने स्पष्ट कर दिया है। अगले पॉइंट में इन्होंने कहा कि राजस्थान राज्य सरकार से संबंधित राजकीय उपक्रमों, स्वायत्त संस्थानों, निगम, बोर्ड, बैंक आदि द्वारा भी अपने संस्थानों में कार्मिकों की नियुक्ति में समान पात्रता परीक्षा के अंकों का उपयोग किया जा सकेगा। यानी कि जो भी बोर्ड, बैंक है, जो अपने विभाग की परीक्षाएँ अपने स्तर पर आयोजित करते हैं, अगर वो चाहें तो CET के अंकों का उपयोग वो भी कर सकते हैं, वो भी अपने विभाग में ऐसी व्यवस्था लागू कर सकते हैं, इसका उपयोग कर सकते हैं। तो ये उन्होंने इसमें कहा है। तो ये जो एक लंबे समय से चर्चा का विषय बना हुआ था सी एट, कि ये कैसा होगा, क्या इसका प्रावधान होगा, क्या क्या इसमें नियम कानून होंगे, इसका जो पटवारी है उस पर भी क्या इसका असर पड़ेगा, तो ये इन्होंने क्लियर कर दिया है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण जानकारी थी जो मैंने आपको दी है। अगर आपको इसके अलावा भी अगर कोई भी संशय है तो आप कमेंट बॉक्स में ये पूछ सकते हैं, आपकी पूरी समस्या को हल किया जाएगा। और वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अवश्य प्रेस करें। ऐसे ही आने वाली लेटेस्ट वीडियो की जो नोटिफिकेशन है वो आपको मिले सबसे पहले। धन्यवाद।